दोस्तों 27 अगस्त को एशिया कप की शुरुआत से पहले और टूर्नामेंट के पहले मैच के बाद किसी ने भी श्रीलंका क्रिकेट टीम को भाव नहीं दिया था। किसी ने भी दावा नहीं किया था कि ये टीम अगले दो हफ़्ते के अंदर एशिया की चैंपियन बन सकती है। दानुष शनाका की टीम ने हर किसी को गलत साबित करते हुए ये कमाल कर दिखाया। दुबई में खेले गए फाइनल में श्रीलंका ने पाकिस्तान को 23 रन से हराकर फिर से एशिया के चैंपियन होने का गौरव हासिल किया। श्रीलंका की ये जीत कई मायनों में खास थी। टीम ने देश के आर्थिक राजनीतिक हालातों के कारण मचे बवाल को पीछे छोड़ते हुए अपने देशवासियों को इस जीत का तोहफा दिया। आठ साल के इंतज़ार के बाद एशिया कप वापस श्रीलंका लौटा। दोस्तों, श्रीलंका की एशिया कप में खिताबी जीत के हीरो रहे भानुका राजपक्षे ने इस खिताब को संकट का सामना कर रहे अपने देश को समर्पित किया है। राजपक्षे ने मैच के बाद कहा, कुछ दशक पहले हम हमेशा दुनिया को दिखाना चाहते थे कि हमारे पास आक्रामकता है और हम चाहते थे कि एक टीम के रूप में हम दोबारा उन लम्हों को पैदा करें। दोस्तों, उन्होंने कहा, आगे बढ़ते हुए हम विश्व कप से पहले इस लय को बनाए रखना चाहते हैं। स्वदेश में संकट के हालात को देखते हुए यह श्रीलंका के सभी लोगों के लिए एक कठिन समय है, लेकिन आशा है कि हम अपने लोगों के चेहरों पर कुछ मुस्कान ला पाए हैं। वही दोस्तों, अपने टीम के शानदार प्रदर्शन से खुश होकर श्रीलंकाई सरकार ने भी अपनी जनता को और बड़ी खुशी दी है। आपको बता दें, संकट का सामना कर रहे श्रीलंका में वहां की तत्कालीन सरकार ने एक दिन के लिए पेट्रोल का दाम सौ रुपए तक घटाने का फैसला किया है, ताकि एशिया कप जीत की खुशी दुगुनी हो जाए। आपको बता दें, ये दाम केवल एक दिन के लिए घटाए गए हैं। वहीं पेट्रोल का दाम सौ रुपए कम होने से श्रीलंका में पेट्रोल के लिए वहां की जनता सुबह से ही लाइन लगाकर खड़े हो गए।